ये अनुपम महापुरुष अपनी ध्यान साधना से, अपने चिंतन से, अपने पुरुषार्थ से संसार को एक नए उजाले की ओर ले जा रहा है। उजाला ज्ञान का, उजाला ध्यान का, उजाला उच्चतम शिखर पर जाने का।
मैं देखूँ साईं, मैं तो शिव मैं देखूँ साईं, शिव मैं देखूँ साईं, मैं तो शिव मैं देखूँ साईं।
अभी साधना प्रारंभ हुई है, प्रभु की कृपा बरसती है, धीरे धीरे आपको समझ में आएगा। आप धैर्य रखें, जितना आपके भीतर धैर्य होगा उतना शीघ्रता से प्राप्त कर लोगे। पंच परमेष्टि को नमन करने के बाद मैं जीवात्मा हूँ, जीव को, जीव यानी आत्मा, आत्मा यानी अष्ट गुणों से युक्त आत्मा। और दो ही बताया गया कि जीव में सुख है, सुख अनंत है, वो तुम्हारे पास तुम्हारे भीतर है। जैसे जैसे ये मन के पार, बुद्धि के पार, इंद्रियों के पार जाओगे, वो सुख का आपको अनुभव होगा। जैसे निर्विचार निर्विकल्प अवस्था आपकी आगे चली जाएगी, वो सुख भीतर से प्रकट होगा। वो सुख आत्मा में है, उस सुख का तुम एहसास करोगे, उस सुख को तुम अनुभव करोगे, तब समझ आओगे कि वो आत्मा का जीव का सुख है। उससे आप जान पाओगे आत्मा अनुभूति है, एक अनुभव है। और केवल इंद्रियों के विषय अलग हैं, एक है आकार, एक है निराकार। संसार में जो भी आकार है वह पुद्गल है, जिसका गलना सड़ना विध्वंस होना उनका स्वभाव है। उसके अलावा तुम निराकार आत्मा, तो साढ़े तीन हाथ की काया में इतनी भी काया है। भगवान सीमंधर स्वामी की 500 धनुष की काया, उसमें 500 धनुष में आत्म प्रदेश विद्यमान है। हमारी साढ़े तीन हाथ की काया है, उसमें आत्म प्रदेश विद्यमान है। पशु पक्षी मनुष्य देवी देवता जैसी काया उसमें आत्मा विद्यमान है। तो आत्मा सब में समान है, उस समानता का एहसास कीजिए। आज तक हमने देह दृष्टि को महत्व दिया। देह का मतलब उस देह को जानना, ये पुरुष है, ये स्त्री है, ये माता है, पिता है, बहन है, भाई है, सुंदर है, कुरूप है, विद्वान है, ये है। आज तक हमारी सारी दृष्टि देह, जहाँ देह है वहाँ क्रिया है, प्रतिक्रिया है, राग है, द्वेष है, मोह है, कामना है, वासना है। इस ये साधना आत्मदृष्टि की साधना है। सब में जीव को जानना और जीव का अनुभव करना। कैसे अनुभव करोगे? जैसे मैं जीवात्मा, इस साढ़े तीन हाथ की काया में मैं जीवात्मा। आगे आपको बताया गया कि यदि आपका मन ना लगे तो आते जाते श्वास का सहारा ले सकते हो। श्वास तुम्हारा एक सेतु है, आप जुड़े हैं जिस जीव से और शरीर से, श्वास से। जैसे श्वास लेते हैं और छोड़ते हैं, आपका मन एकाग्र होता है। मन को एकाग्र करने के लिए मन भटकता है शुरू शुरू में, क्योंकि हमने मन को महत्व दिया। जब से जन्म लिया अभी तक हर जन्म में ये जीव ने अपनी शक्ति मन को दे दी और मन बलवान हो गया। बहुतों का ये प्रश्न रहता है कि मेरा मन नहीं लगता, क्योंकि जीव ने अपनी शक्ति मन को दे दी, मन नहीं लगता। तो जब जब विचार आए, मन कहाँ भूत में ले जाएगा या भविष्य में ले जाएगा, वर्तमान क्षण में आने के लिए आपने केवल केवल आते जाते श्वास को देखना, श्वास का पता ना लगे तो तेज कर लेना थोड़ा सा, धीरे धीरे इससे आपका मन शांत होने लगेगा। उसके बाद आपको बताया गया श्वास के बाद सोहम। सोहम कोई मंत्र नहीं है, ये एक ध्वनि है, आत्म परमात्म मिलन की ध्वनि है ये सोहम। और सोहम का अर्थ क्या है? सो यानी वो आत्मा, अहम यानी मैं आत्मा, मैं आत्मा और वो आत्मा समान है। सो यानी जो अरिहंतों में आत्मा है, सभी अरिहंतों में जो आत्म तत्व है वो मुझमें है। सो यानी सिद्ध, सिद्ध भगवंतों की आत्मा वो मेरी आत्मा समान है। सो यानी आचार्य भगवंत की जितने भी आचार्य हैं उनमें मैं आत्मा समान हूँ। सो यानी उपाध्याय में जितनी आत्मा है मुझमें समान है। सो यानी सभी साधुओं में जो आत्मा है मेरे पंच परमेष्टि में, आ यहाँ हम आत्म तत्व को महत्व दिया, देह को महत्व नहीं दिया। सब में समान आत्मा, आत्म दृष्टि की साधना है, देह दृष्टि की नहीं। जब आप आत्म दृष्टि पे आते हो तो आपका सारा राग द्वेष मोह माया ऊंचा नीचा सब समाप्त होने लग जाता है, क्योंकि देह दृष्टि से हम समान हैं। हमारी दृष्टि देह पर है। अरिहंत परमात्मा केवल जीव को महत्व देते हैं, आत्मा को महत्व देते हैं। जब उनके समसरण में राजा आए, मंत्री आए, देव आए, मनुष्य आए, साधु साध्वी आए और पशु पक्षी आए, सब में समान जीवात्मा। आगे सातों नरकों में जो मेरी है उनमें जो आत्मा है वो मेरे समान है, क्योंकि मैं भी अनंत काल में नरकों में भी जाके आया। उनकी आत्मा, इसलिए किसी से सब में समान आत्मा देखना।
सो यानी पशु योनि में पृथ्वी, पानी, अग्नि, वायु, वनस्पति, बेंद्री, तेंद्री, चुरेंद्री में जो आत्मा, मेरे समान आत्मा। सो यानी मनुष्य, स्त्री, पुरुष, नपुंसक में जो पुरुष, उनमें समान आत्मा। सो यानी छब्बीस देवलोकों में आत्मा। तो आत्म दृष्टि सो हम, ये एक ऐसी दृष्टि है कि आत्म परमात्म मिलन की ध्वनि है, जिससे आपका मन शीघ्र लग जाएगा और तीव्र गति से आप साधना में आगे बढ़ जाओगे। जब जब आपका मन ना लगे, विचारों में चला जाए, श्वास को देखा, श्वास को देखने के बाद फिर भी मन ना लगे तो सोहम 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 की ध्वनि को पाँच सात बार बोलेंगे, आपका मन लगने लग जाएगा। फिर भी आप शुरुआत है, मन ना भी लगे तो घबराने की बात नहीं। मन की उपेक्षा करना, यह मन को और बुद्धि को और इंद्रियों को, ये तीनों ही हमारे शत्रु हैं। सबसे बड़ा शत्रु मन है, जिस मन ने हमें चार गति चौरासी लाख जीव योनि में भटकाया है। उसके साथ बुद्धि, बुद्धि एक वेश्या है, जैसा मन चाहता है बुद्धि उसके पीछे लगती। इंद्रियां, ये पांच इंद्रियां, आँख, नाक, कान, जिह्वा, तालु और आप स्पर्श, ये पांचों इंद्रियों के सुख में साता को हमने सुख मान लिया। ये सुख नहीं है, साता है। थोड़ी देर के लिए आपको कुछ, आपको भूख लगी, आपने भोजन कर लिया, सुखी नहीं हो गए, भूख मिट गई आपकी, साता हो गई, आपको प्यास लगी, आपने पानी पी लिया, तो इसलिए आपको प्यास शांत हो गई। ये साता है थोड़ी देर के लिए। ये मनोरंजन जो आप करते हैं, कई बार आपका मन नहीं करता, आप भ्रमण करने चले जाते हैं, विदेशों में चले जाते हैं, यहाँ चले जाते हैं। ये चेंज ऑफ माइंड है, सुख नहीं है। सुख तो आपके भीतर है। यदि सुख ना होता, अभी तीर्थंकर भगवान चौबीस तीर्थंकर में तीन चक्रवर्ती कुंथुनाथ, अरहनाथ, शांतिनाथ चक्रवर्ती पद छोड़ करके महावीर इतना राजकुमार होते हुए भगवान ऋषभदेव छोड़ करके जंगल में एकांत में गए, जब तक केवल ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ उस साधना की, तो उस वो साधना आप करने आए हैं और अनंत कृपा बरसी अरिहंत परमात्मा। दूसरी बात, आपने सुविधा के लिए नहीं आए आप। आप चाहे कि मुझे ऐसी सुविधा मिले, सबको सुविधा नहीं मिल सकती। असुविधा में जीना सीखें। उस समय याद करें महावीर को। महावीर के पास कौन से से केंद्र थे जिस बैठ कर वो ध्यान करते थे? महावीर तो जंगल में कोई जगह भी मिलती तो लोग धक्का दे के उसको बाहर निकाल देते थे, महावीर चले जाते थे। कोई जगह नहीं, टूटी फूटी जगह भी मिलती उसे भी लोग निकाल देते थे। आपको तो ये जगह मिल गई, केंद्र की व्यवस्था मिल गई, सब कुछ। पर यदि आप सुविधा में रहेंगे कि मुझे ऐसा कमरा मिले, ऐसी जगह मिले, ऐसा स्थान मिले, तो आप अटक जाओगे। जो परिणाम आना चाहे वो नहीं आएगा। आपकी कोई डिमांड नहीं होनी चाहिए। आप केवल तपने आए हो, एक साधना करने आए हो। कोई एक दिन के लिए आया, कोई चार दिन के लिए, कोई दस दिन के लिए आया। छोड़ दो सारी सुविधाएं जो आज तक आपने प्राप्त की, घर में, बाहर होटलों में, विदेशों में जा करके। वो सुविधा वो एक बार नहीं, देवलोकों में भी जाए आए, इससे ज़्यादा सुख भोग आए। क्या पता है आपको कहाँ से कहाँ जाके आए। आज आपको एक सुंदर अवसर मिला, भीतर एक आह्लाद, एक आनंद का भाव कि मुझे भगवान की साधना करने का तीर्थंकर अरिहंत परमात्मा स्वयं साधना दे रहे हैं। वीतराग साधिका निशा जी के मुखारबिंद से साधना आ रही है। भीतर एक कृतज्ञता का भाव, एक उल्लास, एक आनंद का भाव, मुझे अवसर मिला। सारे आप कैसे कैसे आपने अरेंजमेंट किया होगा, बहुत लोग बिजी होंगे, निकाल करके आपने अवसर निकाला। अब ये सारा समय किसको देना है? मैं जीवात्मा, जीव को देना है, आत्मा को देना है। शरीर की सुविधा को महत्व नहीं देना। फिर भी आपको समय पर भोजन मिलेगा, आराम मिलेगा, साधना यहाँ से दी जाएगी, मन भागेगा। उसके लिए उपाय भी किया गया। श्वास को देखो, सोहम को देखो, आत्मा के किसी गुण का चिंतन करो। मैं आत्मा, अनंत सुख से संपन्न आत्मा, तो देखेंगे धीरे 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 मन लगेगा। यदि मन चाहे नहीं मुझे तो अलग कमरा चाहिए, मुझे ऐसी आगे ही जगह चाहिए, कोई बात नहीं, जो जगह जैसे मिल गई, जिसकी कोई डिमांड नहीं, कोई अपेक्षा नहीं, वो आगे बढ़ जाएगा। उसकी साधना उत्तम। एक साधु घर बार छोड़ करके जब साधु बन जाता है, उसकी क्या इच्छा होती है? कोई स्थान जैसा मिल गया, विहार करना पड़ता है, भिक्षा दे के जन, भिक्षा में कभी अच्छा भिक्षा मिलती है, कभी नहीं मिलती। ऐसे आप यहाँ केवल एक साधक के लिए आए, एक भिक्षु का जीवन जीने के आए हैं, ये मान कर चले, सुविधा के लिए नहीं आए। और ये सुविधा में अटक गए तो ना तो आपकी साधना हो गई, आप उसको मन है एक चीज़ मिली एक नहीं मिली तो आप अटक जाओ, और किसी को देखना नहीं। आपने ये भी सुना, भगवान ने फरमाया आपके परिचित भी लोग बैठे होंगे, आपके घर वाले लोग भी आए होंगे, जिसको आप जानते हैं, कोई रागी कोई मित्र आया होगा, उसकी तरफ देखना ही नहीं, वो आए नज़रअंदाज कर दो।
जैसे साधना पूरी होती है, नज़र नीची आप अकेले, नज़र नीची आप अकेले, केवल एकत्व भावना में में आप साधना करोगे तो बहुत सुंदर परिणाम आपको आएंगे। ये आप पर निर्भर करता है किस तरह से आप साधना को लेते हैं, किस प्रकार की साधना करते हैं, किस उद्देश्य से करते हैं, कितने निर्मल चित्त के भावों से करते हैं। और इसी साधना में आप अपने अनंत अनंत कर्म निर्जित कर सकते हो। इसलिए किसी को नहीं देखना कोई क्या कर रहा है, कैसी साधना कर रहा है, वो जाने, उसका काम जाने। तुम्हारा सारा केंद्र बिंदु जीव, मैं जीवात्मा, अष्ट गुणों से युक्त, मैं अकेला, मुझे कुछ नहीं चाहिए। एक मुझे परम अवसर मिल गया, सौभाग्य का अवसर मिल गया इस साधना करने के लिए। तो इस प्रकार आप साधना करेंगे।
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि दे।
आंखें बंद, मन वचन काया शांत, शरीर शांत, विचार शांत, सृष्टि शांत, वातावरण शांत, हर दिशा हर किनारा शांत, शांत शांत। सिर के सिरे से पांव के अंगूठे तक अपने भीतर शुद्ध चेतना का एहसास कीजिए। तुम केवल आत्मा हो, मन बुद्धि इंद्रियों के पार मैं जीवात्मा, अनंत सुख से संपन्न परिपूर्ण आत्मा। पूरे ब्रह्मांड में मेरा अपना अस्तित्व है। पूरे ब्रह्मांड में मेरा विचरण सब जगह हुआ, पर मैं अकेला था, अकेला हूँ, अकेला ही रहूँगा। एकत्व भावना, अनत्व भावना का पोषण कीजिए। सर के सिरे से पांव के अंगूठे तक आत्म प्रदेशों के विस्तार का अनुभव करते चले जाइए, करते चले जाइए। इसी में एक लंबा गहरा श्वास लें। अरिहंत परमात्मा के चरणों में अनंत कृतज्ञता ज्ञापित करें। एक और लंबा गहरा श्वास, अरिहंत परमात्मा के चरणों में नमन और वंदन। दोनों हाथों को आंखों पे ले जाएं, हल्का सा स्पर्श, धीरे से आंखें खोल सकती है। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आर्याणं, नमो उवज्झायाणं, नमो लोय सब साहुणं।
धम्मो मंगल मुकिठम अहिंसा संयमो तवो देवावित्तं नमं संति जस धम्मे श्यामनो। श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पाणत्तो धम्मो मंगलम। चत्तारी लोगुत्तम अरहंता लोगुत्तम सिद्धा लोगुत्तम साहु लोगुत्तम केवली पाणत्तो धम्मो लोगुत्तम। चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पाणत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चार शरण भव्य प्राणी।
लग्जरी, कंफर्ट, शानदार view, Park Inn by Radisson hotel, अपनेपन का एहसास। यहां बिताया हर पल आपके लिए होगा खास। यहां के अमेजिंग रूम्स, बैंक्वेट हॉल, तमाम प्रकार के प्योर वेज जैन फूड। जिंदा दिल लोगों के खूबसूरत शहर सूरत में रेडिसन ग्रुप की स्टार रेटेड लग्जूरियस होटलों में सबसे अग्रणी है Park Inn by Radisson hotel. एक बार अवश्य विजिट करें सूरत अडाजन में Park Inn by Radisson hotel, project by Sumeru group, Shri Babulal Mandot, Surat.
गुरु हमको ऐसी कृपा दृष्टि दे।